आज जो जिला है आप लोगों का, कौन सा है आप लोगों का? आज जो जिला आप लोगों का है वो जिला आप लोगों का है स्पेशली नीमच, समझ रहे हो बात को? तो आज नीमच जिले के बारे में डिस्कशन करेंगे, देखते हैं चीज़ें किस तरीके से आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। जल्दी से जुड़ जाएं जितने भी विद्यार्थी अपने साथ मौजूद हैं, तो प्लीज़ आ जाइए। जिला दर्शन सीरीज आप लोगों के लिए चल रही है और इसमें सभी जिलों को एक एक जैसे हम लोग जिला का दर्शन कर रहे हैं, सभी जिलों के बारे में एक एक से हम लोग पढ़ रहे हैं ना। और आज जो आप लोगों का बात होने वाली है वो जिला नीमच के बारे में होने वाली है। नीमच जिला आप लोगों का किस तरीके से ऐतिहासिक दृष्टिकोण से आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, क्या चीज़ें इसकी आप लोगों को याद करनी है, किस चीज़ से आप लोगों को बचना है, समझ रहे हो बात को, या क्या कुछ आप लोगों को याद होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। Everything is important for you and today we will discuss regarding this. So I hope कि let's start, शुरुआत कर सकते हैं हम लोग। जो आने वाले बच्चे होते हैं वो समय से आ जाते हैं, जो लेट लतीफ़ हैं उनका तो अपन कुछ कह ही नहीं सकते, क्योंकि फ्री में कंटेंट की इज्जत नहीं होती है, बाद में रिकॉर्डेड इनको देखने की आदत है, तो कोई समस्या है नहीं। सभी डिस्ट्रिक्ट्स को मैं कंप्लीट आप लोगों को करवा रहा हूँ। इसका प्लेलिस्ट आप लोगों को कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों को मिल जाएगा। Very very warm good afternoon Nisha Malviya का आज यहाँ पर देखा जाए जिला डिस्कस होना है। कुलदीप भाई भी आ चुके हैं, so thank you so much. चलिए शुरुआत करते हैं। भैया क्रांति हुई थी आप लोगों के यहाँ पर 3 जून को। चलिए शुरुआत में ही आप अपने आज जिले के बारे में, मुझे लगता है वैसे भी इनको बोलने की आदत है, तो आज तो ये बहुत ज़्यादा ही बोलेंगे ना, क्योंकि अपने घर की बातें हैं तो सबको बताने में ज़्यादा अच्छा लगता है। डिस्ट्रिक्ट यदि नीमच के बारे में बात की जाए तो किस तरीके से 1857 की क्रांति में इनके द्वारा जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई थी और साथ ही साथ इसका किस तरीके से विस्तार हुआ। एंड 1895 में मालवा में Neemuch British Central India Agency के एक राजनीतिक एजेंट का किस तरीके से मुख्यालय रहा, भारतीय रेजिमेंट के लिए किस तरीके से आप लोगों का केंद्र रहा और कहाँ कहाँ आप लोगों का इसका नॉमिनेशन किया गया था। साथ ही साथ नीमच छावनी के रूप में यहाँ 1857 का जो विद्रोह हुआ था वहाँ पर किस प्रकार के सैनिकों ने क्या अपना योगदान दिया था। साथ ही साथ नया गांव सीसी सीमेंट फैक्ट्री जो आप लोगों की यहाँ पर लगी हुई है, सीसीआई जो आप लोगों की सीमेंट फैक्ट्री लगी हुई है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। अठाना नंदना के बारे में डिस्कशन करेंगे। एंड आप लोगों के लिए जो है वेल्सपन और मध्य प्रदेश परियोजना, वेल्सपन सौर परियोजना जो मध्य प्रदेश की यहाँ पर मौजूद है उसके बारे में बात करेंगे। अफीम की खेती यहाँ पर की जाती है तो वो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ ऑक्टरलोनी इमारत यहाँ आप लोगों की मौजूद है।
नहीं, यानी कि इनके नाम पर जो किस तरीके से रखी गई तो उनके बारे में बात करेंगे। और आपका प्रा महा नीमच केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल जो आप लोगों का है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो आप लोगों का है, इसके बारे में बात करेंगे। कैंप परिसर किस तरीके का है आपका जो है, वधावा माता का मंदिर मौजूद है, किलेश्वर और वरूखेड़ा, रामपुरा मस्जिद और शाहुद्दीन औलिया का उर्स, ये क्वेश्चन बहुत आता है यहाँ से शाहुद्दीन औलिया के उर्स से। विष्णुधर वाकणकर जी भी यहीं से संबंधित थे और सुंदरलाल पटवा जी के बारे में पढ़ेंगे और बाल कवि वैरागी जी के बारे में भी पढ़ेंगे, बाबा डिके जी के बारे में पढ़ेंगे, ग्राम न्यायालय पहला यहाँ पर आप लोगों का खोला गया था। इन सब चीज़ों के बारे में आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो I hope कि आप लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे चीज़ों को लेकर के, साथ ही साथ अच्छे से आप लोग समझ पाने में सक्षम होंगे। शुरुआत करते हैं आज के सेशन को, किस तरीके से हम लोग इसको इम्पोर्टेंट बना सकते हैं। So let's start and we will discussion with Neemuch. तो यदि बात की जाए नीमच छावनी के बारे में, तो नीमच छावनी की शुरुआत करते हैं। सब लोग कमर कस लीजिए, हो सके तो आप लोग चीज़ों को नोट डाउन करने की भी कोशिश करना। यहाँ आपको बोला गया है कि नीमच छावनी ने 1857 के भारतीय विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और मालवा में अशांति का बड़ा केंद्र यही आपका हुआ करता था। 1857 में नीमच सबसे अधिक प्राचीन स्थान था जहां पर विद्रोह का विस्तार आपका हुआ। मालवा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाला ये इलाका नीमच, जहां पर 1857 की क्रांति के द्वारा जोर पकड़ा गया। नीमच में देसी बंगाल के सैनिकों की एक टुकड़ी तैनात की गई थी। फिर दिल्ली के लिए विद्रोह और मार्च आप लोगों का यहीं से किया गया। दिल्ली के लिए यहाँ से जो है फौज आप लोगों की मध्य प्रदेश के नीमच जिले से निकली जब 1857 में आप लोगों का जोरों पर था विद्रोह। उस टाइम पर मध्य प्रदेश के नीमच जिले से कुछ सैनिक टुकड़ियाँ इंदौर के लिए या दिल्ली के लिए विस्थापित यहीं से हुई थी। यूरोपीय अधिकारियों ने किले में शरण ली और बाद में मंदसौर से एक विद्रोही दल या विद्रोही बल के द्वारा उन्हें घेर लिया गया। मालवा क्षेत्र को बल द्वारा राहत मिलने पर यूरोपीय लोगों ने शहर का बचाव किया। 1895 में मालवा में Neemuch British Central India Agency के एक राजनीतिक एजेंट के रूप में मुख्यालय के रूप में रहा। इस वाले सेक्शन से जो आप लोग के लिए क्वेश्चन आता है वो कोई इंपॉर्टेंट नहीं रखता है, सिर्फ इंपॉर्टेंस ये रखता है नीमच जिला जो आप लोग का है 1857 की क्रांति के रूप में जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और ये मालवा का एक हिस्सा हुआ करता था। सिर्फ दो पॉइंट आप लोग को याद रखना है और कोई भी पॉइंट आप लोग को याद नहीं रखना है, ठीक। नीमच जिला जो आपका है भारतीय सेना रेजिमेंट के लिए किस तरीके से केंद्र के रूप में काम किया है, तो जितने भी विद्यार्थी यहाँ पर आए हैं पहले तो देखो प्रेजेंट लगा दो। आपकी उपस्थिति मुझे बहुत बल देती है, आपकी उपस्थिति मुझे बहुत ताकत देती है कि इतने लोग तो मेरे साथ हैं। तो देखो आते ही एक बार अपनी उपस्थिति दर्ज कर दिया करो, yes sir I am here, या इस तरीके से जो भी आप लोगों का है। ओनली विनोद, क्यूटी फ्रूटी, निशा, कुसिया और लीजा और कुलदीप, इन लोगों ने अपनी उपस्थिति दर्ज की है और लोग भी अपनी उपस्थिति दर्ज कर दिया करें, ठीक है। गुड आफ्टरनून सभी को।
नीमच जिला जो आप लोगों का है, बॉम्बे आर्मी का जो दूसरा बॉम्बे लाइट कैलेबरी आप लोगों का यहाँ पर Bombay army 3 Bombay light cavalry, ये आप लोगों के केंद्र जो हुआ करते थे उनके नाम आपको रटने पड़ेंगे। फिलहाल यहाँ से क्वेश्चन अभी तक आया तो नहीं है, लेकिन आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। नीमच भारत में अंग्रेजों की 26वीं और 48वीं फील्ड आर्टिलरी बैटरी का केंद्र भी हुआ करता था। Very good afternoon Pragati Rai and Nisha Malviya. यहाँ देखा जाए नीमच छावनी 3 जून 1857 का दिन था और नीमच छावनी में पैदल और घुड़सवार समूह ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह आप लोगों का आरंभ कर दिया। छावनी में जाकर के आग लगा दी। कर्नल CV Sobers ने उदयपुर के राजपूत सैनिकों की सहायता से नीमच के किले एवं निम्बाहेड़ा पर अधिकार कर विद्रोह को आप लोगों ने समाप्त कर दिया। तो स्पेशली किसकी सहायता से नीमच के किले पर अधिकार कर विद्रोह को समाप्त कर दिया, तो कर्नल CV Sobers का नाम आपको याद रखना है। और 3 जून 1857 की क्रांति का उदय मध्य प्रदेश में जो हुआ था वो नीमच जिले से ही हुआ था। यहाँ पर क्या किया गया, जो पैदल सेना हुआ करती थी और जो घुड़सवार समूह था उन लोगों ने अंग्रेजों के विरुद्ध आप लोगों का युद्ध आरंभ कर दिया और छावनी में आग लगा दी। ये पूछा जा सकता है कि विद्रोह को समाप्त किसने किया, तो कर्नल CV Sobers का नाम याद रखना है। कर्नल CV Sobers के द्वारा उदयपुर के राजपूत सैनिकों की सहायता से, मतलब सोच सकते हो हमारे ही लोगों ने हम ही लोगों को दबाया है, राजपूत और हमारे साथ मिल जाते। मैं किसी को दोषी नहीं ठहरा रहा हूँ, उस टाइम पर क्या है थोड़ा सा जागरूकता का अभाव था और कोई बात नहीं है, समझ रहे हो। उस टाइम कुछ ऐसा था जैसे कि वो जो ब्रिटिश लोग थे वो एक तरीके से सरकार, अब सरकार की नौकरी वर्तमान में जैसे अपन लोग हैं, अभी हमारे यहाँ कुछ भी हो जाता है तो हमारे लोग ही उनको मारते हैं। क्यों मारते हैं? क्योंकि हम सरकार के प्रति वफादार हो जाते हैं सरकारी नौकरी के बाद। तो कुछ इस तरीके से ये आप लोग की सेनाएं हो जाया करती थी, है ना। यहाँ आप लोगों को 14 जून 1857 को रात्रि में ग्वालियर की मुरार छावनी में भारतीय सैनिकों ने ग्वालियर से आगरा, मुंबई तथा शिवपुरी की संचार लाइनें ध्वस्त कर दी। ये बहुत ही अच्छा किया। 14 जून की घटना ग्वालियर के इतिहास में स्वर्णिम तरीके से रची गई है, जहाँ पर जो अंग्रेज़ों की संचार लाइनें थी, संचार का सबसे बड़ा अभाव था हमारे पास कि अपने संदेश एक दूसरे राजा तक नहीं पहुंच पाते थे, तो ये बहुत बड़ा अभाव था। इसी क्रम में आप लोगों का मंडला की स्वतंत्रता के लिए रानी दुर्गावती के वंशज शंकर शाह प्रयास कर रहे थे, तो यहाँ पर मंडला में भी विद्रोह किया। तो ये आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में जो छावनी नीमच की छावनी थी वहाँ पर 3 जून 1857 को जो है विद्रोह आरंभ हुआ और इसको दबाने के लिए कर्नल CV Sobers के द्वारा राजपूत सैनिकों की सहायता ली और वहाँ पर आप लोगों का इसको दबा दिया गया। 14 जून 1857 लगभग 11 दिन के बाद ग्वालियर में ये फिर से आग पकड़ा और देखा जाए आगे की कड़ी में मुंबई, आगरा, शिवपुरी की संचार लाइनें ध्वस्त कर दी। इसी दौरान आप लोगों की रानी दुर्गावती भी मंडला की स्वतंत्रता के लिए जो है कार्य कर रही थी, तो उसी दौरान उनके वंशज जो हुआ करते थे शंकर शाह के द्वारा भी इसमें अपना पूर्ण योगदान दिया गया।
आपके लिए बता दूं कि 20 जून 1857 को विद्रोह के बाद बुंदेलखंड के स्थानीय सैनिकों ने भी विद्रोह आप लोगों का किया। बुंदेलखंड वाला जो रीजन आप लोग का आता है वहाँ भी आप लोगों का विद्रोह हुआ 1857 को। विद्रोह के दौरान इंदौर में उपस्थित कर्नल ड्यूरेंट, कर्नल स्टाक्तो और आपके जो है कैप्टन लुडुओ और तथा कोब को भोपाल के सिकंदर जहां बेगम ने शरण दी थी। तो ये सिकंदर जहां बेगम जो आप लोग की है वो स्पेशली क्या मानी जाती है, ये आप लोगों के लिए गद्दार मानी जाती है सिकंदर जहां बेगम। तो सिकंदर जहां बेगम जब ये यदि उसी टाइम पर ये इनको शरण नहीं देती तो कहीं ना कहीं आप लोगों का ये यहाँ से समाप्त हो चुके होते, क्योंकि विद्रोह बिल्कुल जोरों पर था। लेकिन ये सिकंदर जहां बेगम के द्वारा इनको रोकने की शरण दे दी, तो इस तरीके से ये आप लोगों का विद्रोह को दबाने में सफल हुए और बाद में कहीं ना कहीं फिर से अपना शासन 100 साल तक और चलाया। 1857 से लगभग 1947 बहुत होता है, लगभग 90 साल भी काफ़ी होते हैं। नहीं तो आज 90 साल पहले यदि हम लोग आज़ाद हो जाते तो कहीं ना कहीं हमारे विकास का स्तर कुछ और होता। अब यदि आगे बात की जाए, नया गांव CCE cement factory, ये आप लोगों का cement corporation of India CCI, cement corporation of India CCI की नया गांव में 1976 में इसको स्थापित आप लोगों का किया गया था। गुड आफ्टरनून सभी लोगों का, नमस्ते अमर भाई। डियर ऑल स्टूडेंट, बस आप लोग रेगुलरली साथ रहिएगा, हम कुछ भी कर जाएंगे, बट लेकिन बी रेगुलर, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को बता रहा था CCI cement factory, ये आप लोगों का central corporation of India limited, a government of India enterprise आप लोगों का है। सेंट्रल गवर्नमेंट के अथॉरिटी के अकॉर्डिंग इसको यहाँ पर स्टेबल किया गया है। फैक्ट्री में सीमेंट का उत्पादन 1982 से शुरुआत किया गया था, 1 मार्च 1982 से इसकी शुरुआत की गई थी और 10/5/1990 में फैक्ट्री में उत्पादन आप लोगों का बढ़ा दिया गया था। चूना पत्थर इस प्लांट में नया गांव से 2 किलोमीटर दूर खैरार थोर खदान से आप लोगों का लाया जाता है। तो नया गांव, जो नया गांव एक ग्वालियर के पास में भी है, वो नया गांव अलग है और ये आप लोगों का नीमच का गांव अलग है। तो यहाँ आप लोगों को पूछा जाएगा सिर्फ इतना कि CCI जो सीमेंट फैक्ट्री आप लोग की है कहाँ पर आपकी है, तो ये आप लोगों का नीमच में है और नीमच के नया गांव में है। इसके लिए कच्चा माल कहाँ से लाते हैं, तो कच्चा माल यहाँ के पास में आप लोगों का खैरा थोर खदान है, वहाँ से आप लोगों का चूना पत्थर आता है। इसकी शुरुआत कब की गई थी, 1982 में इसकी शुरुआत की गई थी। 22 साल से यह फैक्ट्री आप लोगों की बंद पड़ी है, यानी करंट सिचुएशन ये आप लोगों का लॉक है, ठीक है। इसकी पर ईयर जो क्षमता हुआ करती थी वो 4 लाख टन थी, तो बहुत बड़ी फैक्ट्री आप लोगों की कही जा सकती है। ये यहाँ की कला के बारे में कुछ एक विशेष बात। ये अठाना नंदना, क्यों निशा मालवीय तो अच्छे से जानती होगी इस विषय में भैया। अठाना नंदना नीमच जिले के तारापुर गांव में अठाना नंदन प्रिंट के लिए मशहूर है आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा। इस प्रिंट की खासियत ये होती है कि इसमें परंपरागत चटकीले रंगों का प्रयोग किया जाता है। चटकीले यानी कि कह सकते हैं गहरे रंगों का, है ना।
अठाना नंदन प्रिंट भील जनजाति के द्वारा तैयार किया जाता है और परंपरागत रूप से नंदना की छपाई में चार मोटिफ्स अर्थात मिर्च और आप लोगों का मैग्नोलिया काली, आम और लता वेब, जिनके अलग अलग नाम आप लोगों के दिए गए हैं। तो इसकी छपाई में आप लोगों का मोटिफ्स अर्थात मिर्च जिसको हम लोग कह रहे हैं, चंपा कली जिसको हम लोग मैग्नोलिया कली कहते हैं, अम्बा जिसको हम आम कहते हैं और जालम बूटा जिसको हम लता वेब कहते हैं, इसका उपयोग किया जाता है प्राइमरी तौर पर। ये अठाना नंदना क्या है कभी पूछा जाए या इसका संबंध किससे है, तो ये जो आप लोगों का संबंध है वो आप लोगों का ना ही चित्रकारी से है ना ही प्रिंटिंग से है। स्पेशली प्रिंटिंग, इस तरीके की प्रिंटिंग जो आप लोगों का कपड़ों पर की जाती है नहीं, हर जगह आप लोग इस प्रिंट को कर सकते हो। ये प्राइमरी तौर पर भील जनजाति के द्वारा की जाती है और मध्य प्रदेश के नीमच जिले में आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा फेमस आप लोगों का है। ठीक, इसकी छपाई में चार चीज़ों का यूज़ किया जाता है। ये चारों चीज़ें आपको याद रखनी है। यदि ये याद नहीं रख पा रहे हो तो ये याद रख लीजिए, चंपाकली इन the sense आप लोगों का मिर्च है और मैग्नोलिया कली, आम और लतावेब, शायद ये आप याद रखने में सक्षम हो। अच्छा, यहाँ से एक प्रश्न ऐसा भी बनता है कि ये इसका संबंध किससे है, जैसे मोटिफ्स का संबंध किससे है, मोटिफ्स का अर्थ क्या होता है, इस तरीके के क्वेश्चन भी कभी कभार आप लोग के आ जाते हैं। समझ रहे हो बात को। अब जी आप लोगों का चंपा कली बूटी जनजाति की अविवाहित महिलाओं के बीच आम थी। चंपा कली बूटी जो आप लोगों की है अविवाहित महिलाओं के बीच में आप लोगों का नॉर्मली लोग इसका यूज़ करते रहते हैं। जबकि अम्मा प्रिंट वाली स्कर्ट और घाघरा ये जो आप लोगों का देखा जाए विवाह और गर्भावस्था के दौरान आप लोगों का पहना जाता है। यदि गर्भ में आप लोगों का रहता है तो घाघरा ऐसा पहने रहते हैं। घाघरा आप लोगों ने देखा होगा, महिलाएं अच्छे से परिचित होंगी, खुला हुआ टाइप से रहता है। ठीक है, और अम्बा प्रिंटिंग वाली skirt, skirt in the sense girls जानती हैं, शर्ट टाइप से जो आप लोगों का रहता है स्कर्ट, I think शायद है ना, not as confirm, लेकिन शायद वही रहता है। जय श्री राम भैया मनीष यादव जी, जय श्री राम जी, स्वागत है आप सभी लोगों का। यहाँ यदि हम लोग देखेंगे वेलस्पन सौर मध्य प्रदेश परियोजना, वेलस्पन सौर परियोजना के बारे में यदि हम लोग बात करेंगे तो ये सौर परियोजना नीमच जिले की जावद तहसील के दक्षिण में बसे भगवानपुर गांव में आप लोगों का बनाया गया है। ये जो जावद तहसील के दक्षिण में बसे भगवानपुर गांव में इसको बनाया गया है। 151 मेगावाट के फोटोवोल्टिक पावर स्टेशन ये आप लोगों का है। तो ये वेलस्पन सौर मध्य प्रदेश परियोजना कहाँ पर है आप लोगों का? नीमच जिले में आप लोगों का मौजूद है। कहाँ है? नीमच जिले में आप लोगों का मौजूद है। और नीमच में आप लोगों का इसकी जावद तहसील के दक्षिण में बसे भगवानपुरा गांव में इसको बनाया गया है। 151 मेगावाट यहाँ से आप लोगों का पावर प्राप्त किया जा सकता है। प्रदेश का तीसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा प्लांट है और इसकी स्थापना 26 फरवरी 2014 को आप लोगों का की गई थी। तो ये पूछा जाए वेलस्पन मध्य प्रदेश परियोजना किस वर्ष आप लोग की शुरुआत की गई, तो 26 फरवरी 2014 को इसकी शुरुआत की गई थी, 26 फरवरी 2014।
वेल्सपन एनर्जी लिमिटेड ने अपनी सहायक company Welspun solar Madhya Pradesh private limited के माध्यम से इस प्लांट का निर्माण किया। तो यदि ये पूछा जाए तो स्पेशली किसकी सहायता से इसको स्थापित किया गया, तो वेल्सपन एनर्जी लिमिटेड ने अपनी सहायक company Welspun solar Madhya Pradesh private limited के माध्यम से इस प्लांट का स्थापना किया है और मध्य प्रदेश के नीमच जिले में इसको स्टेबल आप लोगों का किया गया है। ठीक है, तो सीधा सीधा आपको ये याद रखना है इस क्वेश्चन में, वेल्सपन सौर परियोजना कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के नीमच जिले में। यहाँ से 151 वाट विद्युत प्राप्त होती है और इसको 2014 में आप लोगों का शुरुआत किया गया था। That's clear. तीन क्वेश्चन याद रखना है, कहाँ पर मौजूद है, किस सन में बनी थी, उसकी क्षमता क्या है, that's clear ना। और नीमच जिले की जावद तहसील का नाम जरूर याद आप रखना है। अफीम, क्या बात है यार, तुम्हारे मुंह में पानी और नशे <laughs> दिमाग की नसें फट गई है ना। अफीम की यदि बात करते हैं तो अफीम एवं सरोद कारखाना यहाँ पर आप लोगों का मौजूद है। भारत का दूसरा अफीम के प्रसंस्करण और आपका अल्कलॉइड के निर्माण का संयंत्र नीमच जिले में आप लोगों का मौजूद है। स्पेशली कहाँ पर है? नीमच जिले में, जो राजस्थान की पूर्वी सीमा से लगभग 5 किलोमीटर तक आप लोगों का फैला हुआ है। इसमें दो अलग अलग इकाइयाँ आप लोगों की शामिल की गई हैं, अफीम फैक्ट्री और आप लोगों का एल्कोलाइड वर्कर्स। क्या अफीम फैक्ट्री और अल्कोलाइड वर्कर्स आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे। तो अफीम एवं सरोद कारखाना के रिगार्डिंग भारत का दूसरा अफीम के प्रसंस्करण और अल्कोलाइड के निर्माण नीमच में आप लोगों का मौजूद है। राजस्थान की पूर्वी सीमा से लगभग 5 किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। <coughs> काफी बड़े इलाके में आप लोगों का लगाया हुआ है इसको। एक तो आप लोगों का देखा जाए इसमें दो अलग अलग इकाइयां शामिल हैं, अफीम फैक्ट्री और अल्कोलाइड वर्कर्स। ठीक है, अल्कोलाइड वर्कर्स। नीमच अफीम फैक्ट्री का उद्घाटन 1 अप्रैल 1935 को आप लोगों का हुआ था। 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। अल्कोलॉइड कार्य की शुरुआत दिनांक 6 अक्टूबर 1976 से आप लोगों की की गई थी और इसका क्षेत्रफल आप लोगों का 5700 वर्ग किलोमीटर है। तो यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन तो आप लोग को नहीं बनेंगे। वैसे नॉर्मल पूछा जाता है अफीम का उत्पादन कहाँ किया जाता है, तो आप लोग मंदसौर लगाते हैं, तो मंदसौर में भी किया जाता है और नीमच में भी किया जाता है। ठीक है, भारत का दूसरा अफीम के प्रसंस्करण और अल्कोलाइड के निर्माण नीमच जिले में मौजूद हैं। तो सेकंड पोजीशन आप लोगों का नीमच की है, फर्स्ट पोजीशन मंदसौर की अफीम के उत्पादन में। साथ ही साथ नीमच अफीम फैक्ट्री का उद्घाटन 1935 में हुआ था। तो ये आमतौर पर आप लोगों का सरकार की देखरेख में इसका उत्पादन किया जाता है। दो बातें याद रखना है आप लोगों का, अफीम के उत्पादन का सरकारी केंद्र जो आप लोगों का है मंदसौर में भी है और यहाँ पर भी आप लोगों का नीमच में भी है। नीमच में जो केंद्र है उसका उद्घाटन 1935 को हुआ था। That is important for you. ठीक है, इसका उद्घाटन जो आप लोगों का है 1935 को हुआ था। कोई समस्या यहाँ पर नहीं होना चाहिए। एक और शब्द आपको देखने को मिल रहा है, ऑक्टरलोनी इमारत।
ये प्राचीन इमारत को सर डेविड ऑक्टरलोनी के द्वारा 1818 ईस्वी में आप लोगों का बनवाया गया था। Sir David Ochterlony British East India Company में मेजर जनरल के रूप में आपके काम किया करते थे ऑक्टरलोनी। आंग्ल नेपाल के युद्ध में जीत हासिल करने के लिए उन्हें नाइट कमांडर ऑफ बाथ या बाथ के सूरवीर सेनापति की उपाधि दी गई थी, जो भारतीय सैन्य के ब्रितानी सैनिक को पहली बार दी गई थी। समझ रहे हो बात की, भारतीय सैन्य के ब्रिटेनी सैनिक को पहली बार आप लोग की दी गई थी। वर्तमान में यह शानदार इमारत सीआरपीएफ अधिकारियों की मेस अर्थात भोजनालय के रूप में काम आती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है। हाँ, इतना है कि कभी कभार कोई पूछे एमपीपीएससी का कभी कभार <laughs> दिमाग सटक जाता है तो पूछ लेता है। तो ये आपको पता है कि ये इमारत आप लोगों का सर डेविड ऑक्टरलोनी के द्वारा 1818 में बनवाई गई थी और वर्तमान में सीआरपीएफ के अधिकारी मेस के लिए इसका यूज करते हैं। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, यहाँ आप लोगों के लिए हम कुछ बोलना चाहेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण है। बहना का जिला नीमच चल रहा है, बिल्कुल है। और दीक्षित जी आजकल आप गायब चल रहे हैं जैसा कि हम नोटिस कर रहे हैं, प्लीज़ रेगुलर आने की कोशिश किया करो मित्र, क्योंकि रेगुलरिटी में वो दम होती है जो हर किसी भी चीज़ को तोड़ सकती है और फोड़ सकती है। नीमच की बात करें तो केंद्रीय प्रशिक्षण महाविद्यालय, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल नीमच भारत में एक प्रमुख पुलिस प्रशिक्षण संस्थान आप लोगों का है और इसकी स्थापना 1960 को की गई थी। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का सबसे पुराना प्रशिक्षण संस्थान आप लोगों का है, जिसको हम लोग नॉर्मली सीआरपीएफ कहते हैं। तो क्वेश्चन यही आता है कि सीआरपीएफ का ट्रेनिंग सेंटर मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? नीमच जिले में मौजूद है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1 दिसंबर 1960 को इसकी स्थापना हुई थी। ब्रिटिश काल में North Indian military and cavalry headquarter के नाम से इसको हम लोग जाना करते थे। 1 अगस्त 1968 को नीमच जिले के केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल भर्ती एवं प्रशिक्षण केंद्र आप लोग का स्थापित किया गया। तो नॉर्मली इसकी स्थापना 1960 को की गई थी, लेकिन सेंट्रल जो रिजर्व पुलिस फोर्स जो आप लोग का है, इसके ट्रेनिंग सेंटर के रूप में इसको 1968 में घोषित किया गया। समझ रहे हो बात को? इसको नॉर्मली जो केंद्र है वो तो 1960 में बना दिया था, लेकिन ये अथॉरिटी कि वहाँ पर ट्रेनिंग भी दी जाएगी, तो भर्ती एवं ट्रेनिंग के लिए 1968 में इसको घोषित किया गया। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की केंद्रीय जोन के अंतर्गत 17 अक्टूबर 2012 को भोपाल जिले के वंगरसिया में मुख्यालय इसका स्थापित किया गया। चलिए ये बहुत ही अच्छी बात है।
तो केंद्रीय यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन 2012 को इसकी एक और यूनिट आप लोगों का 17 अक्टूबर 2012 को भोपाल जिले के वंगरशिया में मुख्यालय इसका एक और स्थापित किया गया। तो ये बहुत ही शानदार आप लोगों के लिए अपडेट है। इस पेज में आपको जो याद रखना है, पहली बात सीआरपीएफ का मुख्यालय यहीं पर मौजूद है, ट्रेनिंग सेंटर यहीं पर मौजूद है, भर्ती स्थल यहीं पर मौजूद है। 1960 में बनाया गया था, 1968 में इसको ट्रेनिंग सेंटर के रूप में अथॉरिटी दी थी। और सेंट्रल जो आप लोग का रिजर्व पुलिस फोर्स है, इसके सेंट्रल जोन के लिए 2012 में भोपाल का एक आसपास का इलाका पड़ता है बंगरशिया, यहाँ पर इसका मेन मुख्यालय आप लोगों का नॉमिनेट किया गया या आप लोगों का जो है स्थापित किया गया। कैंप परिसर प्राचीन ब्रिटिश छावनी में स्थित केरी बल की जन्मस्थली है, जहां केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का सन 1939 में आप लोगों का उदय हुआ था। सीआरपीएफ का गठन हुआ था 1939 में, कहां पर? केरी बल की जन्मस्थली आप लोग की ये यहीं नीमच में ही मौजूद है। सर्वप्रथम केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना केंद्रीय पैरामिलिट्री फोर्स के रूप में की गई थी। तो केंद्रीय पैरामिलिट्री फोर्स सीपीएफ आप लोगों का हुआ करती थी, बाद में इसको सीआरपीएफ आप लोगों का बना दिया गया। समझ रहे हो बात को? पहले आप लोग का सीपीएफ हुआ करती थी, जिसको बाद में सीआरपीएफ आप लोगों का बना दिया गया। पैरामिलिट्री जो आप लोगों का है अब इसी के अंतर्गत आती है। इस संस्थान में पर्याप्त आउटडोर प्रशिक्षण मैदान एवं इंडोर कक्ष आप लोगों के मौजूद हैं, there is no issue. विभिन्न सेवाकालीन कोर्सों में भाग लेने वाले प्रतिभागियों के मनोरंजन एवं खेल हेतु पर्याप्त सुविधाएं यहाँ पर मौजूद हैं, जैसे कि घुड़सवारी भी आप लोग कर सकते हो, कैरम भी आप लोग खेल सकते हो, गोल्फ, पोलो, ये सब कुछ के लिए मैदान यहाँ पर अवेलेबल हैं। इंडोर आउटडोर गेम सारे के सारे प्रैक्टिस लेवल की सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोग के लिए अवेलेबल हैं। अब यदि बात की जाए भादवा माता मंदिर, भादवा माता मंदिर, ये मंदिर जो आप लोगों का है बहुत ही फेमस, बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं इस इलाके में बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ स्थानीय लोगों की बहुत ज़्यादा मान्यता है। ये भादवा माता के प्रति बहुत ज़्यादा आस्था रखते हैं। उनका ऐसा मानना है कि मंदिर क्षेत्र में स्थित कुएं से स्नान करने से लकवा और पोलियो रोग दूर हो जाता है। तो मेनली ये मान्यता ये है कि लकवा किसी को मार गया है या पोलियो रोग से कोई ग्रसित है तो मंदिर में एक आप लोग का कुआं बना हुआ है, उस कुएं के पानी से उसको नहला दो। नवरात्रि इस मंदिर का प्रमुख त्यौहार है। अब पुजारी माता की मूर्ति के सुंदर कपड़ों और गहनों से सजाते हैं, तो ये तो नॉर्मली बात है। यहाँ पर आपको याद रखना है भादवा माता का मंदिर कहाँ है, नीमच जिले में है। और यहाँ की प्रसिद्धता क्या है, यहाँ की प्रसिद्धता ये है कि इस मंदिर के अंदर एक कुआं मौजूद है, जिस कुएं से यदि किसी को नहला देते हैं तो उसके शरीर से आप लोगों का लकवा और पोलियो जैसी बीमारियों से छुटकारा इसको मिल जाता है। ठीक है, तो स्पेशली पैरालिसिस ठीक हो जाता है। वह निशा इधर वाले इलाके में हम आने वाले हैं किसी को लेकर, है ना, यदि ऐसी मान्यता है तो बहुत ही जल्द फिर मैं किसी के साथ पहुंचने वाला हूं, तैयार रहना, ठीक है ना भैया। करवा तो दोगी ना इंतजाम, सब चीज़ों को मेंटेन करवा देना।
यहाँ आपका देखा जाए किलेश्वर महादेव मंदिर, प्राचीन मंदिर वरुखेड़ा, और साथ ही साथ आप लोगों का जो है रामपुरा मस्जिद, ये तीनों चीज़ें भी आप लोगों के लिए फेमस हैं। किलेश्वर मंदिर आप लोगों का, प्राचीन मंदिर वरुखेड़ा, एंड ये ऐतिहासिक मंदिर है आप लोगों का, ये आप लोगों का वरुखेड़ा वाला, और रामपुरा मस्जिद ये भी फेमस आप लोग के। ये वरुखेड़ा का क्वेश्चन आ जाता है, वरुखेड़ा कहाँ पर मौजूद है, तो वरुखेड़ा आप लोगों का जो है नीमच जिले में मौजूद है, और किलेश्वर महादेव मंदिर भी यहीं पर मौजूद है। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से आता है और MP के किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि शाहुद्दीन औलिया का उर्स कहाँ लगता है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया नीमच जिले में आप लोगों का लगता है। नहीं तो बुलाती ना सर, हाँ शादी हुई नहीं आपको, चलो कोई बात नहीं। ये जो आप लोगों का देखा जाए पिछले लगभग 90 सालों से आप लोगों का लगता हुआ आ रहा है। नीमच में फरवरी माह में शहाबुद्दीन औलिया का उर्स आयोजित किया जाता है। ये उर्स 21 से 24 अप्रैल के बीच हर साल 4 दिनों तक चलता है। तो फरवरी माह में इसको मतलब नॉर्मली कह सकते हैं कि इसके स्टार्टअप या जो भी है, लेकिन इसकी डेट आप लोगों का फिक्स है। ये जो आप लोगों का बाबा शहाबुद्दीन की मज़ार आप लोगों का, इस मौके पर काफ़ी बड़ा मेला लगता है। इसको अप्रैल ही रहने दीजिए, फरवरी माह इसमें कोई गलती है, ठीक है। रीज़न ये है इस इलाके में क्योंकि ये टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग तो मुस्लिमों का त्यौहार फरवरी वहीं पड़ता है आप लोगों का, अप्रैल में जा करके, है ना। तो 21 से 24 अप्रैल तक हर साल आप लोगों का चलता है, बहुत ही शानदार है। इसकी डेट फिक्स है, पिछले 90 सालों से चला आ रहा है, there is no issue. Swati ji welcome to the class. ये बताइए विष्णु श्रीधर वाकणकर, विष्णु श्रीधर वाकणकर की बात करें तो मध्य प्रदेश के प्रमुख पुरातत्वविद इतिहासकार विष्णु श्रीधर वाकणकर, इनका जन्म 4 मई 1919 को नीमच जिले में हुआ था। काफ़ी सारी खोज स्थल इनसे आप लोग जुड़े हुए हैं और इन्होंने वर्ष 57-58 में भीमबेटका की खोज की थी, जो कि आप लोग की 2003 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल की गई थी। तो भीमबेटका की खोज का श्रेय श्री विष्णुधर वाकणकर को जाता है, जो कि मध्य प्रदेश के नीमच जिले के रहने वाले थे। बहुत ही बड़ी बात है अपने लिए। अच्छा, स्पेशली देखा जाए प्रथम उत्खनन श्री विष्णुधर वाकणकर के नेतृत्व में उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय की टीम के द्वारा किया गया था। ये आप लोगों का देखा जाए <laughs> चलो ये बहुत बढ़िया है, मुझे पहले से पता है इसकी शादी तय हो गई थी। चलो कोई ना कोई मौका मिला है, निशा मालवीय मौका मिला है, इस मौके को अपन अवसर में बदल देंगे। और बहुत ही जल्द अपना दिल्ली पुलिस का पेपर निकल चुका है, उसका फाइनल जैसा भी होगा तो अपन मेंटेन करते हैं और फाइनल जॉब लेके ससुराल जाएंगे तो अलग ही है ना, सास अलग सलाम और भाई लोग सब है ना, बहू आई है ना, इस तरीके से अलग ही जलवा रहेगा अपना।
चलो ये बताओ, जिसमें मूक बधिर चित्रकार की टीम थी। मूक बधिर समझते हो, जो बोल नहीं पाते हैं आप लोगों के, है ना। इसमें ओडेकर नारायण व्यास, कुमारी दलजीत कौरगिल, नारायण भाटी आदि लोग शामिल थे। तो not as an important आप लोगों का। आप लोगों के लिए जो इम्पोर्टेंट है श्री विष्णुधर वाकड़ का जन्म स्थल, तो जन्म स्थल आप लोग कहेंगे नीमच में आप लोगों का था। जन्म 1919 में आप लोगों का हुआ था और इनकी पहली खोज आप लोगों का विक्रम विश्वविद्यालय की टीम के साथ आप लोगों की की गई थी इनके नेतृत्व में। और MP के पहले उत्खननकर्ता आप लोग के यहाँ पर फेमस हुए करते थे, ठीक है। इसके अतिरिक्त यदि देखा जाए प्रदेश के विभिन्न स्थानों में उत्खनन एवं सर्वेक्षण का कार्य यहाँ पर किया गया। इसके उल्लेखनीय कार्यों के लिए 1975 में पद्मश्री पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया। तो ये बहुत ही शानदार अपडेट है आप लोगों के लिए, जिनका जन्म 1919 में हुआ और जिनको 1975 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। 1975 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, 1919 में जिनका जन्म हुआ, तो ये अपने लिए कहीं ना कहीं ये गौरव की बात है मध्य प्रदेश के लिए। अब बात की जाए सुंदरलाल पटवाजी की। इनका जन्म 1924 को हुआ था, यानी कि ये 4 साल छोटी हैं वाकड़कर साहब से। मंदसौर के कुंडलेश्वर वर्तमान जो नीमच जिले में आप लोग का पड़ता है और उस टाइम पर मंदसौर जिले में पड़ता था। सुंदरलाल पटवा जी का जन्म यहाँ पर आप लोगों का हुआ है। इनके द्वारा 1942 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से राजनीति में प्रवेश आप लोग का किया, जिसको हम लोग RSS के नाम से जानते हैं। इन्हें संघ प्रचारक, विधानसभा सदस्य, विरोधी दल का मुख्य सचेतक और राज्य सहकारी बैंक का संचालक और जनता पार्टी की कार्य समिति के सदस्य के रूप में कार्य कर रहे हैं, ठीक। ये सन 1990 से 1992 तक मुख्यमंत्री के पद पर भी आप लोग रहे हैं और इनका देहांत आप लोग का अभी हाल ही में 2016 में आप लोग का हुआ है। गांव से ही हैं आप लोग के। चलो ये बहुत ही बढ़िया है। कुकड़ेश्वर, ये मेरे गांव से ही है कुकड़ेश्वर। चलो बहुत ही अच्छी बात है। सुंदरलाल पटवाजी आपके गांव के पड़ोसी हैं। तो सुंदरलाल पटवाजी का जन्म स्थान नीमच जिले में हुआ था, 24 में हुआ था और ये मुख्यमंत्री के पद पर भी रहे हैं 2 सालों के लिए। 2016 में इनका देहांत हो गया था, ठीक है। बाल कवि वैरागी जी, इनका जन्म आप लोगों का 1931 में मंदसौर जिले की मनसा तहसील रामपुरा गांव में हुआ था, जो वर्तमान नीमच में आप लोगों का आ चुका है। इनका वास्तविक नाम नंदराम दास हुआ करता है। कैलाश काटजू ने इनका नाम बदलकर बाल कवि वैरागी रखा था। तो ये पूछा जा सकता है कि नंदराम दास जो बाल कवि वैरागी, इनका वास्तविक नाम क्या था? नंदराम दास। ये नाम किसके द्वारा दिया गया था? कैलाश काटजू के द्वारा। राजनीतिक, साहित्य और कृषि कर्म मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री और लोकसभा के सदस्य हिंदी काव्य पर मंच के रूप में काफी ज्यादा फेमस रहे हैं। इनके द्वारा गौरव गीत, दर्द दीवानी, दो टूक और भावी रक्षक देश, ये काफी सारे काव्य संग्रह इनके द्वारा किए गए हैं। ये दो टूक वाली कक्षाओं में बहुत फेमस होती है, ये वाली दो टूक बहुत फेमस है आप लोगों का।
बाल कवि बैरागी जी के द्वारा फिल्मों के लिए गीत भी लिखे हैं, रेशमा और सेरा गीत जो आप लोगों का तू चंदा मैं चांदनी, ठीक है, ये इनके द्वारा लिखा गया है, तू चंदा मैं चांदनी, इसको आप लोग सुन सकते हैं, यूट्यूब पर अवेलेबल है। 22 से 24 सितंबर 2012 नौवां विश्व हिंदी सम्मेलन जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में माननीय श्री बाल कवि बैरागी जी को नेल्सन मंडेला ने सम्मानित किया था, जो कि आप लोगों के दक्षिण अफ्रीका के उस टाइम पर जो है प्रधानमंत्री के रूप में आप लोगों के मौजूद थे। 2012 में नौवां विश्व हिंदी सम्मेलन आप लोगों का हुआ था जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में। इनके बारे में जानना बहुत महत्वपूर्ण है। और नेल्सन मंडेला को तो आप लोग जानते ही हैं, बहुत ही ज़्यादा फेमस, अभी तो क्या बताएं, फेमस होना बाकी है इनका। बैरागी जी का कथन है, साहित्य मेरा धर्म है और राजनीति मेरा कर्म है। तो बहुत ही शानदार, राजनीतिक मेरा कर्म है, साहित्य मेरा धर्म है। कवि प्रदीप सम्मान इनको मिल चुका है, ये स्पेशली सम्मान आप लोगों का रहता है राइटर्स के लिए। The Times of India Foundation के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सेवा सम्मान भी इनको मिल चुका है, वह बहुत ही शानदार। TOI के द्वारा इनको अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सेवा सम्मान भी मिल चुका है। 5 बार अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व ये आप लोगों का कर चुके हैं। तो भारत के लिए बहुत गौरव की बात है कि बाल कवि बैरागी आप लोगों के मध्य प्रदेश के निवासी और स्पेशली नीमच के निवासी रहे हैं, ठीक है। यानी नीमच के द्वारा हमेशा ऐतिहासिक लोगों का जन्म हुआ है। अब अपनी बारी है निशा, अपन भी एक इतिहास लिखने वाले हैं, ठीक है। बाबा डिके, ये आप लोगों के रंगकर्मी आप समझ सकते हैं, जो मंच प्रतियोगी आप लोगों के रहते हैं। 7 जून 1919 को, यानी इनका जन्म आप लोगों का इनके साथ ही हुआ है, सुंदरलाल पटवा जी नहीं, सुंदरलाल पटवा स्पेशली इनके साथ हुआ है, विष्णुधर वाकणकर और इनका जन्म लगभग साथ में ही आप लोगों का हुआ है, ठीक है। 1942 में इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई। अपने नाटक लेखन और रंगकर्म के माध्यम से जनजागृति का काम किया। लोगों को बताया कि किस तरीके से अंग्रेज हम पर अत्याचार कर रहे हैं या क्या हम लोग इसके लिए कर सकते हैं, किस तरीके से इनसे बच सकते हैं। 1955 में इन्होंने नाट्य आरती की स्थापना की और सर्वप्रथम अखंड तांडव के नाट्य लेखन को अपने करियर की शुरुआत की। तो इनके बाबा डिके जो हुआ करते थे, मध्य प्रदेश के नीमच जिले के निवासी थे। जो याद करने वाली बातें हैं वो तो मैं अभी आप लोगों को समराइज करूंगा, बता दूंगा। और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो हमेशा पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश का प्रथम ग्राम न्यायालय, तो यहाँ पर अपन को कंफ्यूज होता है। देखो MP का पहला ग्राम न्यायालय नीमच में है और MP के बाद आप लोगों का देखा जाए सेंट्रल गवर्नमेंट का पहला जो है ग्राम न्यायालय तो वो भोपाल में है। यानी केंद्र सरकार के द्वारा जो स्थापित किया गया है वो भोपाल में है और जो स्पेशली भारत MP government के द्वारा किया गया था वो नीमच में है।
तो मध्य प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय नीमच जिले के जावद जनपद के जांतला ग्राम में आप लोगों का मौजूद है, यहाँ पर स्थापित किया गया है। 7 सदस्यीय ग्राम पंचायत का न्यायालय था और इस न्यायालय की स्थापना आपका 12 दिसंबर 2001 को की गई थी। 10 ग्राम पंचायतों को मिलाकर इसकी स्थापना की गई। ग्राम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में गांव को छोटे छोटे वाद विवादों से निपटाना या गांव में कोई भी लड़ाई हो गई है, किसी ने कुछ कह दिया है तो उनको आपस में सुलझाना इनका मेन काम था। हिस्ट्री तो वैसे ही निशा दीदी को रटी है, रट्टा मार है ना, चलो कोई बात नहीं। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आ रहा है, आप लोग जो जिले फेमस हैं उनके बारे में ही पढ़ना पसंद करते हैं बहुत सारे बच्चे, इनसे क्या क्वेश्चन नहीं आएंगे क्या? तो पहला ग्राम न्यायालय आप लोग का यहाँ पर मौजूद था। 10 ग्राम पंचायतों से मिलकर के इसको बनाया गया था। लोकल में जो भी झगड़े वगैरह जो भी रहते हैं तो उनको निपटाने का मेन कार्य ग्राम न्यायालय का होता था। प्रत्येक ग्राम न्यायालय में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग एवं महिला वर्ग में से एक एक सदस्य होना अनिवार्य था, तभी आप लोगों का सही तरीके से लीडरशिप की जा सकती थी। प्रत्येक ग्राम न्यायालय में एक सदस्य को विधि का जानकार होना आवश्यक रखा गया था। विधि इन the sense जो भी कानून आप लोगों का है उसका जानकार होना अनिवार्य था, तभी वो आप लोगों का फाइनल डिसीजन पर पहुंच सकते हैं। तो यहाँ से जो क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है वो मैंने आपको बता दिया। यानी कि ओवरऑल देखा जाए यही था आप लोगों का पूरा का पूरा नीमच जिला। अब आपको जो याद करना है वो मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। सबसे पहली बात, 1857 का विद्रोह यहाँ से शुरुआत हुआ था मध्य प्रदेश में। फिर आपको याद रखना है 3 जून 1857 को पैदल और घुड़सवार सेनाओं के द्वारा विद्रोह किया गया था। 14 जून 1857 को ग्वालियर में इस विद्रोह को आगे बढ़ाया गया था। नया गांव सीसी सीमेंट फैक्ट्री यहाँ पर आप लोग की मौजूद है, जो कि 1982 में आप लोगों की स्टैब्लिश की गई थी। अठाना नंदना जो आपका है भील जनजाति के द्वारा एक प्रिंटिंग आप लोगों की शैली है, जो कि तारापुर गांव में स्पेशली नीमच जिले के अंतर्गत आता है, तारापुर गांव, अठाना नंदना। फिर आपका देखा जाए वेल्सपन और सौर मध्य प्रदेश परियोजना जो आपकी है, ये आप लोगों का जावद तहसील में है। वेल्सपन सौर परियोजना मध्य प्रदेश की है, इसकी क्षमता 151 मेगावाट, ये याद रखना है। और ये आप लोगों का 2014 में स्थापित की गई थी। उसके बाद अफीम, इसका उद्घाटन 1935 को हुआ था। यहाँ पर अफीम की जो फैक्ट्री आप लोग की मौजूद है। ऑक्टरलोनी इमारत, ये इमारत जो है सर डेविड ऑक्टरलोनी के द्वारा 1818 में बनवाई गई थी। और ये बस इतना ही याद रखना है, not is important. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सीआरपीएफ का मुख्यालय आप लोग का यहीं पर है और 1960 में इसको गठित किया गया था। 1968 में इसको ट्रेनिंग और मतलब भर्ती का भी पावर दे दिया गया था। 2012 में सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पावर केंद्र है वो भोपाल आप लोगों का बनाया गया। बंगरिया आप लोगों का एक लोकेशन पड़ता है, बंगरशिया, ठीक है। कैंप परिसर, this is the location inside the CRPF training centre.
एंड वधवा माता मंदिर, यहाँ पर लकवा और पोलियो को ठीक किया जाता है। इसके अंदर एक कुआं मौजूद है, उसके माध्यम से, उसमें जो जल है उसके माध्यम से। साबुद्दीन औलिया का उर्स 90 साल से लगता हुआ आ रहा है, 21 से 24 तारीख के बीच में आप लोगों का लगता है। बाबा साबुद्दीन की मज़ार यहाँ पर मौजूद है। विष्णुधर वाकणकर 1919 को जन्म हुआ था और ये आप लोगों के बहुत ही फेमस उत्खननकर्ता आप लोगों के रहे हैं और पहली खुदाई इनके द्वारा विक्रम विश्वविद्यालय में आप लोगों की की गई थी। सुंदरलाल पटवा, विष्णुधर वाकणकर, सुंदरलाल पटवा जो कि मुख्यमंत्री भी रहे हैं 90 से 92 में, इनका जन्म आप लोग का 1924 में हुआ था, ठीक है। आप लोग का विष्णुधर वाकणकर, सुंदरलाल पटवा और बाल कवि बैरागी, इनका जन्म 1931 में हुआ था। ये बहुत फेमस आप लोग के हुए हैं क्योंकि ये राजनीतिक, इनका एक कथन जो आपको याद रखना है, साहित्य मेरा धर्म है राजनीति मेरा कर्म है। ये पूछा जा सकता है किसने कहा साहित्य मेरा धर्म है राजनीति मेरा कर्म है, ये बालकृष्ण बैरागी जी का आप लोगों का जो है कथन है, इसको याद रखना। बाबा डिके, इनके द्वारा काफ़ी लोगों को मोटिवेट किया गया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान और लोगों को बताया गया किस तरीके से हमको अत्याचार दिया जा रहा है। और MP का पहला ग्राम न्यायालय जांतला ग्राम स्पेशली नीमच जिले में आप लोग का एस्टेब्लिश किया गया। ये था आप लोगों का आज का नीमच जिला दर्शन। जितने क्वेश्चन आप लोग के बन सकते हैं, स्टूडेंट भाग गए, देखो स्टूडेंट को भाग जाने दो। मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात बताता हूँ, क्लास तो कंप्लीट हो चुकी है, जो सुनना चाहे वो सुन सकते हैं, जाना चाहे वो जा सकते हैं। पढ़ाई वो तपस्या है, पढ़ाई वो तपस्या है जो हर किसी के बस की बात नहीं है। कंटिन्यूटी में वो दम रहता है बहुत ज़्यादा। आप लोगों ने कभी सोचा हमको कोचिंग की आवश्यकता क्यों पड़ती है? फर्स्ट थिंग, आप लोग अपने आप पर विश्वास नहीं, इसलिए आपको कोचिंग की आवश्यकता पड़ती है। सेकंड थिंग कि आप लोगों को समझाने वाला कोई चाहिए। सेकंड थिंग से मैं सहमत हूँ, लेकिन फर्स्ट थिंग से सहमत नहीं हूँ। आप लोगों को अपने आप पर विश्वास नहीं है because of आप मोबाइल में क्लास देख रहे हो। This is a too much dangerous. Mobile में क्लास देख रहे हो, डेंजरस कैसे है? आप मोबाइल में क्लास ले रहे हो, ऊपर से मैसेज आया हाय, फिर तुमने कही अरे जाकी तो रिकॉर्डेड भी देख लेंगे, हाय का जवाब दो पहले, और ऐसे मुरझाते हुए हेलो, तत्काल उधर से कैसे हो तुम, हाल क्या बताओ, मैं बहुत ठीक हूँ, तुम बताओ तुम कैसी हो ना, इसमें फंस जाते हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये आती है, इसीलिए मोबाइल में हर कोई नहीं पढ़ सकता। सेकंड थिंग, क्लास में हर समय इंटरेस्ट आए ये पॉसिबल नहीं है। कई सारी चीज़ों से हमको ज़बरदस्ती गुजरना पड़ता है ना चाहते हुए भी, समझ रहे हो बात को। हर समय इंटरेस्ट आए ये संभव नहीं है, कभी ना कभी हमको ज़बरदस्ती गुजरना पड़ता है उन राहों से जो वाकई में अपने लिए बनी तो हैं, लेकिन हम उनको ज़बरदस्ती गुजरना पड़ता है, मतलब समझ रहे हो, हम उनकी कंडीशन में नहीं लेकिन गुजरना पड़ेगा। तो ये बहुत सारी दिक्कतें आप लोगों को हैं जब जा करके ऑनलाइन क्लास सेटलमेंट हो पाती है। अच्छा हेलो आए तो ठीक है, फिर आप लोगों ने किसी और भी चीज़ को, मतलब यूट्यूब भी बहुत बड़ा है तो सब्सक्राइब करके रखा हुआ। अच्छा बहुत सारे फीचर भी हैं यूट्यूब में, मोबाइल में भी बहुत सारे फीचर हैं। आप मेरी क्लास चला रहे हो, नीचे स्प्लिट स्क्रीन करके नीचे व्हाट्सअप चला रहे हो, है ना, ऊपर से किसी और का नोटिफिकेशन आ गया या कोई और क्लास आ गई, तो ये जो 30 मिनट पढ़ाता है उसका कोई मतलब नहीं है। तो बहुत बहुत डेंजर आप लोगों का रहता है। ऑनलाइन मोहल्ला क्लास यही स्टार्ट हुई थी।
ऑनलाइन मोहल्ला क्लास, हेलमेट बैंक भी यहीं पर आप लोग का बना हुआ है। बिल्कुल सही बात है सर, कॉन्सेंट्रेट होना पड़ता है पढ़ने के लिए। अरे अच्छे अच्छों की बस की बात नहीं है भाई साहब। तुम यदि घर से बाहर रह रहे हो, यदि कोई भी बच्चा घर से बाहर रह रहा है, वो यदि सोच रहा है मैं पढ़ने के लिए रह रहा हूँ, यदि वो हर दिन ये नहीं सोचेगा ना कि मैं किस लिए रह रहा हूँ, तो मेरे से लिख करके ले लो, वो पढ़ नहीं पाएगा। You have to think, you have to imagine regularly कि आप लोग घर से बाहर क्यों रह रहे हो। आपको वो कारण पता होना चाहिए जिसके लिए आप घर से बाहर रह रहे हो। यदि वो कारण पता नहीं होगा तो आप लोग कुछ नहीं कर सकते। ये इतना आसान नहीं होता है पढ़ाई। आप लोगों को लगता है कि <laughs> पढ़ना ही तो है ना, किताबें ही तो पलटनी है, बेटा नहीं हो पाएगा ऐसे। हर चीज़ को इतनी आसानी से और इतने हल्के में मत लो। ऑनलाइन क्लास मैं बोल रहा हूँ, मेरे से भी शानदार शानदार टीचर आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन पढ़ने वाले चाहिए। पढ़ने वाले नहीं है तो कोई क्या करे बताइए। पढ़ने वाले बच्चों की ज़रूरत है, पढ़ने वाले बच्चों की ज़रूरत है, पढ़ाने वालों की वर्तमान में कमी नहीं है। ध्यान रखना इस बात को। मेरे से भी बहुत अच्छे अच्छे बेटर क्वालिटी टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, लेकिन पढ़ने वाले बच्चों की ज़रूरत है, वो अपने पास नहीं है। तो thank you so much. Please अपने आप को कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा और एक बात पर विश्वास रखिएगा, जिद्दी बनो जिद्दी, क्योंकि जिद के आगे दुनिया झुकती है। हारा वही जो लड़ा नहीं, और हम हारेंगे नहीं क्योंकि हम अंतिम समय तक लड़ते रहेंगे। इसी के साथ मैं प्रमोद सिंह अपनी क्लास को और अपनी वाणी को विराम देता हूं। हम लोग शाम को मिलते हैं बहुत ही जल्द। Thank you so much. हो सके तो सब्सक्राइब करना और भी ज़्यादा हो।